नमस्कार दाशकों मैं जोतिश अर्मा एक बार फिर से स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे बेहत विशेश कारिक्रम वैदिक गुरु में हमारे इस कारिक्रम के माध्यम से हम आपको लगातार बताते हैं कि जोतिश के माध्यम से कैसे आपके जीवन के बारे में जाना जा सकता है वास्तु किस तरह से आपके घर और आपके जीवन की जो भी समस्तियां परिश्वानियां हैं उनको ठीक कर सकता है क्या टेरो कार्ट के माध्यम से हमारे जीवन के बारे में जानकारी मिल सकती है कि टेरो कार्ट के माध्यम से हमारे जीवन में जो परिशानिया चल रही है उनका समाधान मिल सकता है या फिर हम इस कारेक्रम में बात करते हैं निम्रलोजी के माध्यम से हमारे स्कारेक्रम के माध्यम से आपकी तमाम समस्याओं का समाधान तमाम तरीकों से दिया जाता है और हमारे आज के इस अपिसोड में हम चर्चा करेंगे टैरो कार्ट के बारे में क्या कुछ उपाए हैं जिने करने से वो परिशानियां दूर हो सकती हैं और इस बारे में तमाम जानकारी के लिए इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद है किरन जी चलिए सबसे पहले मिलकर करेंगे किरन जी बहुत स्वागत करूंगे कारेकरम में आपको बहुत भ सवाल हो वो कारेकरम के माध्यम से आपको जरूर बताया जाएगा कि क्या कुछ आप उस सवाल का जवाब क्या होगा या फिर किस तरह से आप अपनी समस्या का समधान कर सकते हैं तो किरन जी जैसा की बोला कि आज हम बात करेंगे टैरो कार्ड्स के बारे में सबसे बहले अगर बात की जाए टैरो कार्ड्स की तो क्या होते हैं टैरो कार्ड्स इसके बारे में जाना चाहिए जी बिल्कुल अक्सर लोग बड़े उनू सर्प्राइज जाते कि टैरो तो येस बिल्कुल उसका जवाब आपको मिलेगा अभी जब हम टैरो कार्ड्स की जब हम बात करते तो तैरो कार्ड्स आपने देखा हो को लोग पत्ते खेलते हैं ये कुछ ऐसे दिखते हैं जब हम इनको शफल करते हैं तो थे एनलाइज अवर एनरजी हमारी एनरजी को अनलाइज करते हैं जिसके थ्रू हमें गाइडेंस मिलता है टैरो कार्ड्स का है न और इसके अंदर हम देखी तो 78 कार्ड्स होते हैं जो कि हमारी लाइफ के इवेंट्स को और मेजर इवेंट्स को दर्शाते हैं जी तो बिलकर दाश को क्या होता है टैरो कार्ट इसके बारे में जाना लेकिन अब बात की जाए कि अगर हम टैरो कार्ट की बात करें और जैसा कि मैंने कहा कि अकसर हम बात करते रहते हैं टैरो कार्ट के मादम से या नमलोजी के मादम से या जोतिश के मादम से तो अगर जोत मदाया जाता है लेकिन deer regular के माधं से हमेh सरफ एक scoring करना होता है और वह कार्ड हिथ हमें बताता है कि कि सरय आने वाला समय है वह रहने वाला है तो यह कैसे पॉसिबल है, मतलब एक कार्ड कैसे हमारे जीवन के बारे में बता सकते हैं? Actually होता क्या है, कार्ड हमारी एनर्जी को अनलाइस करते हैं, because जो हमारी इंटेंशन हैं, जो हमारा थोर्ट प्रोसेस है, जो भी हमारे एक्शन्स, हमारे थोर्ट प्रोसेस के हिसाब से जो एक्शन्स होंगे, फिर वही एनर्जी हमारे कार्ड में रिफ्लेक्ट होती है, तो जो हमारी करेंट एनर्जी है, उसके बेसिस पे कार्ड केंदर वो चीज़ रिफ्लेक्ट होईगी, और उसी के basis पे जो future outcome है वो हमें दिखाई दिता है तो बिल्कुल किरन जी बहुत सारे mail भी हमारे पास आते रहते हैं और एक ये mail हमारे पास आया है नमृता का इनका कहना है कि आने वाले तीन महीने में मेरा relationship मेरे partner के साथ कैसे होने वाला है क्योंकि अभी थोड़ी बहुत समस्याइं चल रही है लेकिन आने वाला समय हमारा relationship के लिए कैसा रहने वाला इसके बारे में जाना जाते है जी बिल्कुल करते हम शुरू पर हिंके लिए क्योंकि टैरो कार्ट्स के अंदर shuffling बहुत ज़रूरी है energy को token करने के लिए तो कि इसमें cards में जो reflect हो रहा है जो कि energy है cards में energy आई है पहले इनका relationship काफी अच्छा चल रहा था काफी family support भी था क्योंकि हमारा star card आया है और वो बहुत positive card माना जाता है तो पहले relationship बहुत अच्छा था पर अभी जो हम देख रहे हैं वो बीच में कुछ juggling चल रही है चीजे conflicting हो रही है conflicting energy दिखाई दे रही है लडाई जगडे वाली सम्भावना दिख रही है इसके अंदर तो अभी current energies यह हैं अगर फ्यूचर की बात करें तो हाँ stability की chances हैं बट वही कि action लेना पड़ेगा अपने ego को aside करके action लेना पड़ेगा दोनों partners को तो यह आने वाले समय में चीज़े जरूर सुधरेंगी बट उनको थोड़ा अपने ego को दूर करना पड़ेगा ego वाली conflicts ज्यादा दिखाए दे रहे हैं energy के according so yes चीज़े जरूर जल्द ही ठीक होने वाली हैं जी तो बिलकुल नमरता जी अपने relationship को लेकर आप थोड़ी से चिंतित हैं चिंतित्मत होई है बताया आपको किरन जीने की थोड़ा सा समय लगेगा और relationship में सुधार जरूर आएगा अभी थोड़ी सी प्रॉब्लम चल रही है लेकिन अपने ego को साइट में रखकर अगर आप अपने पार्टर के साथ अच्छे से रहेंगी अपनी चानिया जो है समस्यां जो है वो जरूर दूर होगे चलिए अगला मेल हमारे पास आया है प्रमोच जी का इनका कहना है कि कौन सा जॉब करियर मेरे लिए बैटर ऑप्शन हो सकता है मेरे पास दो ऑप्शन है एक ऑप्शन है गुडगाओं का एक ऑफिस है वहां मुझे ऑफ सब्सक्राइब तो अगर कहें तो हमारा जो पूरने वाला ओफिस वो बैटर ऑप्शन दिखा रहे है और गुरगाओं वाला ऑफिस बैटर बैटर ऑप्शन नहीं दिखा रहे तो आई वुडगेस्ट कि आप पूरने वाले ओफिस को चूस करें वहाँ पर आपको better options दिखेंगे और आपका career बहतर तरीके से जाएगा प्रमोज जी कौन सा career option आपके लिए better है आपको किरन जी ने बताया अगर आप पूने office जाकर अपने career की नई शुरुबात करना चाहते हैं अपने तरीके से जीवन की शुरुबात करना चाहते हैं तो पूने जाना आपके लिए जादा बहतर रहेगा गुर्गाओं में आपके लिए better better नहीं रहेगा इसलिए अच्छा रहेगा कि आप अपने career के लिए अपनी जीवन में growth के लिए और अपने अच्छे जीवन के लिए पूने में जाकर ही अपनी नई जॉब की शुरुबात करें चलिए अगला मेल हमारे पास आया है इनका कहना है क्या मैं Canada जाना चाहता हूं क्या मुझे इस साल के पी आर के लिए try करना चाहिए क्या मैं success successful रहूंगा सक्सेश्टी सौन लिए तो देखते हैं कि जो हमारे जिनोंने सवाल किया है उनके के लिए कैनेडा के पी आर के लिए इस बार ट्राइ करना सही होगा या नहीं चलिए देखते हैं ठीक है अभी तो नहीं अभी के अनर्जी हम देखे तो अभी तो फिलहाल के लिए मतलब अगर थोड़ा वेट करें कुछ समय बाद दुबारा ट्राय करें तो जादा अच्छा होगा अभी तो करेंट एनर्जी के हिसाब से तो थोड़ा समय लगेगा अभी हाँ अभी थोड़ा सा वक्त आपको लग सकता है उसके बाद अगर आप ट्राय करेंगे तो आपके लिए बहतर रहेगा एक मेल हमारे पास आया है इनका नाम आलोक है और यह एक्टिंग लाइन में जाना चाहते हैं इनका कहना है कि थेटर में अभी काम कर रहे हैं लेकिन एक्ट जहां मैं भी जॉब कर रहा हूं वही मेरे लिए बेटर आप्शिन है चलिए फिर हम देखते हैं इनके लिए कौन सा फील बैड़र होगा चलिए देखते हैं तो आलोग जी की बारे में अगर हम बात करें वो आक्टिंग करियर में जाना चाहते हैं तो मैं मतलब कार्ड की अनरजी यही कह रही है कि अभी थोड़ा समय लगेगा अभी वक्त सही नहीं है कुछ समय बात ट्राय करें तो जादा अच्छा होगा क्यूंकि अभी सिच्वे थोड़ा सा समय लगेगा वो समय दे और उसके बाद अगर प्रयास करेंगे तो आपको सफलता जरूर मिलेगी लेकिन जब भी दर्श को आपके मन में कोई सवाल होता है जब भी जीवन में कोई समस्ताइं होते हैं तो उस सवाल को आप जरूर पूछे और वो सवाल पूछन और उन्ही मेल्स के आंसर आज आपको टेरुकार्ट के माध्यम से दिये जा रहे हैं कि क्या आपके लिए सही रहेगा और क्या आपके लिए सही नहीं रहेगा अगला मेल हमारे पास आया है कि अभी मैंने अपनी 12th क्लियर किये है और मेरी 12th में अच्छे marks आइं हैं लेकिन मैं इस confusion में हूँ कि क्या मैं dr. field के लिए अगर try करूँ क्या मैं mbbs के लिए अगर try करूँ तो क्या मुझे सफल्ता मिलेगी mbbs के लिए ? जी बिल्कुल देखते हैं इनके लिए क्या cards आते हैं इनके लिए क्या suggestion आता है क्या guidance आती हमारे tarot cards के थरू let's see इनो ने भी 12th क्लियर किया है और MBBS के लिए ट्राइ करना चाहते हैं तो जरा देखते हैं किया एनर्जी आती है हमारी हमारे टैरो कार्ड्स की कार्ड्स कह रही है कि येस पॉजिटिव बने रहें मेहनत करते रहें बिल्कुल इस डारेक्षमिन जाना चाहिए है जज्मेंट कार्ड आया है यहां पर एग और जज्ज्मेंट कार्ड्स हमारे जो हमारा हार्ड वर्ग है जो मेनत करते है उसको भी तो ईस जिएस जो उन्होंने मेहनत की है उसका पॉजिटिव उन्होंत मिलेगा आज प dei के उल्ग्ट एक्जाम दिया मेरे पास आया है यहां पर और इनका नाम अमित है और इनका कहना है कि मैं बहुत ही खुबसूरत रिलेशिंशिप में था लेकिन कुछ परसनल रिजन्स की वज़ा से हमारा ब्रेक अप हो गया लेकिन अब मैं यह जाना जाता हूं कि जो मेरी एक्स गल्फरेंड है वो मेरे बा कालते हैं उनके लिए कुछ कार्ट्स कार्ट्स को इस पास में आपका रिलेशिंशिप बहुत अच्छा था बहुत अच्छी चीज़े थी आपने बहुत इंजॉय किया अपने रिलेशिंशिप को और यह बीच में कुछ स्टेबिलिटी को लेकर जादा इस बीच मुझे जो सेंस बन रहा है जादा फाइनेंशियल इसूस की वज़े से यह प्रॉब्लम आई है आपके रिलेशिंशिप में और यह आपकी जो गर्फ्रेंड है वो यह अभी शीजाविंग स्लीपलेस नाइट शीज नाट फिलिंग गुड जैसे कि हम देख सकते हैं पर कि अनरजी तो यही रिफ्लेक्ट हो रही है कि वह अच्छा तो फील नहीं कर रही है अभी वह कहीं नेरजी में अर्व चीजों को मेमराइज करती है जब भी तो यह उनको फीलिंग आती है कि बहुत अच्छी चीज उन से कुछ छूटी है जी तो बिलकुल अमेजी आपकी बिलकुल आपके बारे में सोचती है और बिलकुल वो आपके साथ जो उनका रिष्टा था जैसा भी रिष्टा था वो उस चीज को मिस करती है कि अगला मेल हमारे पास यहां पर आया इनका नाम निखिल है और इनका कहना है कि यह किसी लड़की को लाइक करते हैं लेकिन बो के जिब बिलकुल जाहिर करना बहुत ज़रूरी बात है कॉम्मिनिकेशन प्लेज वेरी इंपॉर्टेंट रोल तो हम देखते हैं अपनी दिल की बात आपको बतानी चाहिए या नहीं चलिए चेक करते हैं और उनको यह भी लगता है कि वह अलड़ी किसी और ह Patient He heltाँ होते हैं हैं आ इन स्वॉर्ड होते हैं तो जिसे हमारे जो लाइफ के जो भी छुट-छुटे की में से so, cards की energy though कुछ ऐसी कह रही है कि आप अपने पिल की बाद बया कर सकते हैं ऐप कह सकते हैं she is not in a relationship but yes आप कह सकते हैं अपने पिल की बाद वो किसी और relationship में नहीं है She is a personality like this तो ऐसा नहीं है कि वो किसी और relationship में है आप अपनी दिल की बात आराम से कह सकते हैं माम जब टेरो कार्ट की बात आती है तो बहुत सारे लोगों के मन में कही ना कही यह सवाल ज़रूर ता है क्योंकि जब मैं भी कही बार देखती हूं तो सिर्फ कार्ट कैसे हमारे करियर के बारे में हमारे जीवन के बारे में हमारे प्यार के बारे में क्योंकि अभी पिछले दो-तिन मेल्स हमारे पास ऐसे आया है जो अपने एक्स के बारे में या फिर अपने फ्यूचर के बारे में जानना चाहते हैं तो कैसे कार्डस सब कुछ जो है बयान कर देते हैं कि तम्हारी क्या मिलने वाला है यह सवाल जो है यह बहुत बार जो है बहुत सारे दर्शच भी पूष्ते है और कहीं कर I am मारे माइंड में भी ए सवाल चलता रहते हैं अगर हम टारो कार्ज की जब हम बात करते हैं तो क्योंकिसमें कार्च का डिजाइन ही इस तरीके से होता है कि there are total 78 कार्ड्स और जिसमें से major अरकाना कार्ड्स हैं जिसमें फूल Magician, High Priestess, The Empress, The Emperor काफी तरीके के जो कार्ड होते हर एक कार्ड का अपना एक मीनिंग होता है और हर एक कार्ड का अपना इम्पोर्टेंस होता है तो अगर हम बात करें जो कि आपकी लाइफ में कोई मेजर इवेंट जब होगा वो उसको रिफलेक्ट करेगा जब हम मायनर अरकाना की बात हम जब कहते है तो जैसे कि suit of cups हो गया है Ace of cup हो गया-Two of cups हो गया, Three of cups हो गया यह जो कार्ड हैं, they tell about your emotions आपके emotions क्या है उसको रिफलेक करते हैं similarly जब हम बात करें, pentacles की तो pentacles ऐसे energy reflect करतें जो कि stability को दर्शाता है similarly हम बात करें Swords की Wands की so there are different type of cards जो कि जैसे कि यहां पर हम दिखा सकते हैं कि यह card है हमारा Pentacles का card है तो यहां पर two of Pentacles का card है तो Pentacles हमारे career को finance को reflect करता है हमारे stability को reflect करता है अगर किसी रीडिंग में अगर यह card आता है इसे related तो इसके अपनी मिनिंग्स हैं अगर जैसे वो डिपेंड करता है अपका सवाल क्या है अगर आप किसी relationship के बारे में जानना चाहते हैं अपने finance के बारे में करियर के बारे में जानना चाहते हैं या family issues depends on the questions ऀसके हिसाब से copy art को in T आपकी तरश को कार्चा ईपके बारे में आपकी फ्युचे के बारे में जरूर पताते हैं क्यूंकि जो भी आप की energy होगी card उसी के according काते हैं और उसी की going to लेकिन पैसा बहुत ज्यादा खर्च करने लगी हूँ मुझे कही ना कहीं किसी ना किसी रूप में कुछ ना कुछ लेते रहना पसंद है और मैं पैसा सेफ भी करना चाहती हूँ लेकिन फिर मेरा माइंड बिल्कुल हट जाता है और मैं सोचती हूं कि चार दिन की जिन्दगे यह है कि पैसा तो है पर खर्च बहुत जादा होता है पर उसको सेव नहीं कर पारे और इसी आदत की वज़े से कही ऐसा तो नहीं है कि बाद में प्रॉब्लम्स प्रॉब्लम्स आएंगी तो यह हमारा सवाल है चलिए जानते तो यहां पर मुझे दो चीज़े नजर आ रही है एक तो यह की क्या करना चाहिए यह जो हैबइट है शायद इसको भी हम करना चाहेंगे तक हुसको बैनेफिट मिले सेकिंदिग अगर यह हमिरा इस कंटियुक द हुआеро इंबेलेंस तो नहीं होगा चलिए कोशिश करते हैं देखते हैं हमारे टैरो कार्ट में क्या आता है भाई बहुत जरूरी है हमारे finances को balance करना तो बहुत जरूरी है चलिए देखते हैं क्या energy reflect होती है आपका जो भी जिन्होंने सवाल किया है उनका financial status कैसे होने वाला है मुझे कही न कहीं जो cards में देखकर लग रहा है वो शायद कहीं न कहीं हमारा जो card आया है यह कहीं न कहीं cups, emotions में कहीं न कहीं चीज़े affect तो होगी और जो energy reflect हो रही है वो यही हो रही है कि अगर आपने इस चीज़ को balance नहीं किया तो yes problems तो आएंगे थोड़ा balance करने की जरुवत है इस चीज़ को suggestion में मतला yes it will affect so it's very important कि आप इस habit को timely you know control कर ले जी बिलकुल तो आप जाना चाहते है कि यह जो पैसा खर्च कर रही है और ना चाहते हुए भी कही न कहीं कोई न कोई पैसा किसी न किसी वजह से खर्च हो जाता इसको control करना चाहिए यह नहीं करना चाहिए तो आपको बताया कि कहीं न कहीं आपको control करना ही चाहिए क्योंकि आगे जाकर जो है वो problems हो सकती है अभी सब ठीक है लेकिन कहीं न कहीं आगे जो है वो problems face आपको करनी पड़ सकती है एक और mail हमारे पास आया है इनका नाम पवन है और इनका कहना है कि इनकी job अच्छी चल रही है लेकिन अपना घर यह बनाना चाहते हैं तो क्या आने वाले समय में इनका खुद का घर डली में जहां पर यह रहते हैं वहां पर हो पाएगा या नहीं इसके बारे में जाना जा चलिए बताते हैं आपके बारे में आपका घर होगा भी या नहीं आप वैसे कुछ इसमें स्पैसिफाई क्या है इनोंने टाइम डूरेशन कब तक चाहते हैं इनोंने पुछा है कि आने वाले तीन साल तक क्या मैं अपना घर बना लूँगा या भी और ज्यादा टाइम सब्सक्राइब है इनको बहुत ध्यान बहुत समझदारी के साथ स्टेप्स लेने पड़ेंगे अभी हां बन जाएगा पर इनको थोड़ी महनत करने की जरूत है जी बिलकुल और घर बनाना है तो उसके लिए महनत करने ही पड़ेगी तो पवन्जे आप थोड़ी सी महनत की आशा करते हैं कि अपने घर का जो सपना आपने देखा है वो बहुत जल्द ही पूरा हो जाए इसके साथ ही जो हमारी दर्शक हमें मेल करते हैं बहुत सारे दर्शक हैं जो लगतार मेल करते हूं वह सारे सवाल उनके मन में होते हैं एक दर्शक है हमारा इनका नाम धीरज है औ और जो मेरे जॉब है उसके साथ भी कही न कहीं कोई प्रब्लम हो जाती है मैं करता नहीं हूँ बहुत सी गलती है लेकिन सामने वाला उसे ऐसे प्रिजेंट करता है जैसे वो गलती मैंने ही की हो क्या मुझे नौकरी में इस वक्त मैं जहां पर लगा हूँ आने वाले समय में हो सकते हैं इसके बारे में जाना जाते हैं धीरत जी हैं हमारे साथ दिली से बिल्कुल चलिए देखते हैं धीरत जी के जो वर्क प्लेस है नौकरी में जो प्रॉब्लम सारी है चलिए देखते हैं क्या आता है कार्ड्स में धीरत जी, हाँ बिल्कुल मैं समझ सकती हूँ, वर्क प्लेस में इतनी प्रॉब्लम्स हो रही है, नौकरी में दिक्कत होना बिल्कुल समझा जा सकता है, क्या प्रॉब्लम होती होगी आपको, चलिए देखते हैं, क्या एनर्जी जाती है आपके कार्ड्स में, आपके मुझा प्रॉब्लम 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 करता ही है, तो यंज, अभी थोड़ी सी प्रॉब्लम तो रहेगि, आप थोड़ा देखिए और उन लोगों से थोड़ा सा अच्छे से मेंटेन कर पाएं अपने रिलेशनशिप्स तो यह बिल्कुल धिरजी जहां आप जॉब कर रहे हैं वहां कोई न कोई ऐसा परसन तो है जो पीछे से प्रॉब्लम्स क्रियेट करता है तो ऐसे इंसान से आपको बचना चाहिए और करियर में ही नहीं लाइफ में आप कहीं भी हैं तो ऐसे इंसान से हमेशा बचें जो पीछे से आपकी चीजों को खराब करने की कोशिश करता है या जो आपकी परसनालिटी है उसको डाउन करने की कोशिश करता है तो तेरो कार्ट के मात्यम से आज हम जान रहे हैं कि कैसा रहे का आने वाला समय या फिर आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी या फिर आपका करियर कैसा रहेगा यह जो भी आप अपने बारे में जानना चाहते हैं आप हमें मेल कर सकते हैं हमसे बात कर सकते हैं कि अगला मेल हमारे पास आया है अंकित का इनका कहना है कि मेरी मदर काफी स्प्रिच्वल है और वो इश्वर में बहुत जादा बिलीव रखती है और मेरी मदर के इसी बिहेवियर की वज़े से कही न कही थोड़ी बट प्राप्लम जो है वह हम बच्चों को और हमारे फैमिली को फेस करनी पड़ती है क्योंकि वो इश्वर का बहुत जादा नाम ले रही है तो ऐसी कंडिशन में जो है मैं कहीं न कहीं बहुत जादा स्ट्रेस में रहता हूं कि क्या सब ठीक होगा आने वाला समय कैसा होगा तो मेरा जो आने वाला समय है वो किस तरह का होगा और आने वा बिल्कुल टेरो कार्ट इन सभी सवालों का जवाब दे पाते हैं चलिए देखते हैं तो इनकी मदर क्या जादा ही इन चीजों में जाएंगी क्या समय बदलेगा और क्योंकि हमारी फैंबली जम इंपक्त होती है कि पर कि तो चीज़ें बिल्कुल हमारे लिए एक सवाथ हो जाता है कि अम बदलेगा चीज़ें कब ठीक होंगी तो चलिए देखते हैं कि जी बिल्कुल मैं देख पारी हो कि पहले काफी उनकी समर्पित तिया और पूरी तरीके से वो ओ खुड को समर्पित करना चाहती है Ayammy बाकी जो दूसरे requirement says जो किस ना किसी चीश से स्ट्रेस तो है और वो कही न कहीं शायद वो spirituality के तरफ जब वो जाती है तो वो उनको सुकून देता है तो मैं कह सकते हूं कि ऐसी कोई बड़ी problem तो नहीं है पर हाँ वो चीज continue तो रहेगी उनकी वो चीज के अंदर मतलब वो spirituality में रहेंगे वो continue रहेगे पर ऐसी कोई major problem तो नहीं दिख रही है इस लाइक कि वो कही न कहीं उनको help करता है उनको अच्छा फील कराने में किरन जी एक और mail आया है इनका नाम है नमो और यह जानना चाहती है कि फिलहाल मेरे घर में मैं अकेली हूं जो जॉब कर रही हूं और मेरे फादर जो है उनका थोड़े समय पहले उनको पैरलाइस का आया था तो उनका वही कहना है कि क्या मेरे फादर ठीक हो पाएंगे और अभी जो मैं अपने घर को संभाड रही हूं आने वाले समय में मुझे support मिलेगा मेरे मेरे छोटा भाई है वो भी पढ़ रहा है क् याने वाला समय मेरा किस तरह का रहेगा इसके बारे में जाना चाहते हैं आपने क्या नाम बताया इनका नमो क्या इनको support मिलेगा फादर की जो problem चल रही है health issues जो चल रहे हैं चलिए देखते नमो के लिए क्या cards आते हैं will he get support in this situation and बिल्कुल हम समझ सकते हैं कि जब घर में क क्या cards आते हैं क्या जो current situation है उनकी जो उनके फादर की health issues चल रहे हैं उसके रहते जो असर हो रहे हैं नमों पर क्या उसमें कोई बदलाव आएगा चलिए देखते हैं cards को तो येस दिख रहा है बिल्कुल cards में वो चीजें हैं कि आप कितना परिशान है एक जिम्मेदारी बहुत बड़ी जिम्मेदारी का एहसास आपके उपर दिख रहा है कि आपको पूरे घर की जिम्मेदारी लेनी पड़ रही है अपनी family को balance करने की जोद पड़ रही है और कह support visible है support आपको मिलेगा पर कुछ समय बाद मिलेगा उसमें थोड़ी सी मतलब जो पे से support आने का वो थोड़ा सा slow है पर हाला जरू बदलेंगे ऐसे नहीं रहेंगे जैसे अभी दिख रहे हैं जी तो बिल्कुल दर्शकों हमारे आज के इस कारिकर में हमने जाना कि क्या कहते ह हैं टेरो कार्ट किस तरह से टेरो कार्ट के माध्यम से हमारे जीवन के बारे में जीवन में जो भी समस्या परिशानियां चल रहे हैं उनके पारे में तमाम जानकारियां जो हैं वो हमें मिल सकते हैं तो किरंची आप स्टूडियो में आया आपने बताया कि तरह से काम करते ह और बहुत सारे दर्शक जो में लगातार मेल्स करते हैं, बहुत सारे दर्शकों के जो आप तमाम सवाल थे, उनके जवाब भी आपनी दिये, तो इस तमाम जानकारी के लिए हमारा और हमारे दर्शकों का मारक दर्शिन करने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, बहु जरूर उसकी सहायता मिली होगी धन्यवाद जी नमस्कार